हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं zomato के शेयर के ऊपर। दोस्तों zomato के शेयर पर एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है। प्लस दोस्तों zomato का स्टॉक का एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस बन गया है 150 का। जानेंगे दोस्तों क्या होंगे कल के इंट्राडे के रेजिस्टेंस, स्टॉप लॉस और टारगेट। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज zomato के शेयर में लगभग 5 पैसे की गिरावट देखने को मिली है, 12 मिलियन की वॉल्यूम देखने को मिली और एक सौ चालीस रुपये साठ पैसे पर आज zomato के शेयर ने क्लोजिंग दी है। लगभग दोस्तों आज zomato का शेयर का हाई वन फोर्टी टू रुपीज़ का बन गया था, लेकिन दोस्तों मार्केट में आज एक काफ़ी गिरावट का माहौल था। निफ्टी मिड कैप इंडेक्स के अंदर दोस्तों करीबन डेढ़ पर, आधे परसेंट की गिरावट थी, जिसके कारण आप देख सकते हैं सारे स्टॉक्स में, चाहे वो देवयानी इंटरनेशनल हुआ, zomato हुआ, बेक्टर फूड, बर्गर किंग, ऐसे सारे स्टॉक फूड रिलेटेड स्टॉक्स में एक बड़ी गिरावट देखने को मिली। सब में दोस्तों आधे आधे परसेंट की, एक एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली। स्टॉक तो बिल्कुल फ्लैट ही बंद हुआ है, अपन कह सकते हैं ज़्यादा गिरावट नहीं है, कंसोलिडेशन के फेज में गुजर रहा है दोस्तों एक स्टॉक। दोस्तों अब चलते हैं zomato के इंट्राडे के चार्ट्स पर। तो दोस्तों अपन zomato के शेयर न्यूज़ सेक्शन में आ गए हैं। एक दिन पुरानी दोस्तों एक खबर है, global passive funds to India mutual fund managers a way out of zomato। ये खबर है दोस्तों zomato पर, इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। चलते हैं दोस्तों उस खबर पर। तो दोस्तों अपन उस खबर पर आ गए हैं। Shares of the company had rallied more than 15% last month, क्योंकि दोस्तों जब zomato का शेयर एमएससीआई इंडेक्स में आया था तो उसमें काफ़ी बड़ी तेजी हो रही थी। उस समय दोस्तों फंड्स ने करीबन 160 मिलियन डॉलर्स के स्टॉक्स खरीदे हैं zomato के। ये एक खबर निकल कर आई है zomato के ऊपर। अब दोस्तों चलते हैं इंट्राडे चार्ट्स पर zomato के। दोस्तों अपन zomato के चार्ट्स पर आ गए हैं। वन फोर्टी रुपीज़ नाइन्टी पैसे पर क्लोजिंग दी है दोस्तों, एक गलत क्लोजिंग है, 5 पैसे नीचे बंद हुआ है। वन फोर्टी रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे पर आई थिंक स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। आप देख सकते हैं आज पूरे दिन भर एक कंसोलिडेशन के फेज में रहा पूरा शेयर में। आज आप कह सकते हैं एक दायरे में कामकाज हुआ, जो कि एक सौ चालीस रुपये से एक सौ बयालीस रुपये है। आज का हाई और लो भी आप देख सकते हैं। आज का हाई है लगभग वन फोर्टी टू रुपीज़ का और लो है वन फोर्टी रुपीज़ का। हायर हाइस हायर लोज का पैटर्न दोस्तों आज इसमें आपको देखने को मिला है। लो से करीबन दोस्तों 80 पैसे ऊपर स्टॉक में क्लोजिंग देखने को मिली है, काफ़ी अच्छी क्लोजिंग है। अ, लगभग आप कह सकते हैं कि मार्केट जब क्लोज दे रहा था तो ये रिकवर मार गया था। 12 मिलियन की वॉल्यूम है दोस्तों। एक ज़माने दोस्तों करीबन 10 से 15 ट्रेडिंग सेशन पहले इस स्टॉक के अंदर 100 मिलियन की वॉल्यूम भी देखी गई थी। जब ये एमएससीआई इंडेक्स के अंदर इंक्लूड हुआ था तो इसमें 100 मिलियन प्लस की वॉल्यूम देखी गई थी, लेकिन अभी थोड़ी कम वॉल्यूम हो रही है, लोगों का इंटरेस्ट अभी थोड़ा कम है। बट दोस्तों ये स्टॉक बढ़ेगा तो करीबन दो सौ रुपये के लेवल्स भी आपको कम लगेंगे, क्योंकि दोस्तों आप स्टॉक का देख सकते हैं। अगर आपको 52 वीक हाई बताऊँ तो one hundred and sixty nine rupees का फिफ्टी फाइव है। अब लगातार आप देख सकते हैं पाँच दिन में तीन परसेंट की गिरावट, एक महीने में दस परसेंट की गिरावट। अच्छा खासा करेक्शन हो गया है, छः महीने में भले इलेवन परसेंट का इसने रिटर्न दिया है, लेकिन अच्छा खासा करेक्शन हो गया है। ऐसे दोस्तों करेक्टेड स्टॉक्स अपन जब लेते हैं तो इसमें अपन को रिस्क कम मिलता है और आप आराम से स्टॉक के अंदर आपको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं स्टॉक में जब सोलह सोलह छः महीने के अंदर रिस्क फ्री स्टॉक हो गया दोस्तों, छः महीने के अंदर इसने चौदह परसेंट की तेज़ी दिखाई है। उसके मुताबिक दोस्तों इसने एक महीने के अंदर अंदर पंद्रह परसेंट की गिरावट भी दिखाई है, यानी कि ऊपरी लेवल से काफ़ी गिर गया है। तो ऐसे स्टॉक्स में दोस्तों आप इन्वेस्टमेंट करें जिस स्टॉक्स में आपको रिस्क कम लगे, क्योंकि दोस्तों अब यहाँ से ज़्यादा इसमें अब डाउन साइड नहीं है। प्लस दोस्तों मार्केट भी अभी कुछ टाइम से तीन चार दिन से अनस्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा गिरावट दिखा रहा है। ये भी एक रीज़न है इस स्टॉक की गिरावट का। यही दोस्तों रीज़न है जोमेटो का शेयर अभी थोड़ा साइडवेज कंसोलिडेशन कर रहा है, लेकिन दोस्तों जब भी इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट आएगा तो दोस्तों 150, 160, 170 रुपीज़ के लेवल्स भी छोटे लगेंगे। काफ़ी अच्छा दोस्तों मैनेजमेंट है, काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हो रहे हैं स्टॉक के अंदर, काफ़ी ज़्यादा एक्विजिशंस ले रहे हैं इनके डेवलपर्स जो इसके जोमेटो के हैं। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों इसमें फ्यूचर में इसमें एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं स्टॉक के प्राइस इंक्रीज होने के लिए। काफ़ी अच्छा स्टॉक नज़र आ रहा है डे बाय डे दोस्तों इसमें ज़्यादा डेवलपमेंट्स आ रहे हैं। जोमेटो के जो आप कह सकते हैं कि सीईओ है, काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स ला रहे हैं। तो स्टॉक का दोस्तों फ्यूचर अच्छा है। टू हंड्रेड रुपीज़ के टारगेट्स में एम कर रहा हूँ दोस्तों वन ईयर के अंदर अंदर। जी हाँ दोस्तों, वन ईयर के अंदर अंदर टू हंड्रेड रुपीज़ के टारगेट्स जोमेटो के शेयर में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अब इंट्राडे की बात करते हैं। वन फोर्टी वन रुपीज़ पर स्टॉक ने मान लीजिए आपने क्लोजिंग दिया, वन फोर्टी वन पर आप अगर कल बाइंग करते हैं तो दोस्तों आपको कल फर्स्ट टारगेट मिलेगा 143 का, क्योंकि दोस्तों अब मार्केट में एक पुल बैक का बहुत ज़्यादा नीटेड रह गया है, लगातार निफ्टी में गिरावट आती जा रही है। अब जब भी पुल बैक आएगा तो ये ऐसे स्टॉक्स जोमेटो, देवयानी, बैक्टरफोर्ड, बर्गर किंग, ऐसे स्टॉक्स पे काफ़ी बड़ी तेज़ी आ सकती है। तो आपको उस तेज़ी को प्ले करना है तो 143 का मेरा कल का फर्स्ट टारगेट होगा और सेकंड और फाइनल टारगेट होगा 145 का। आपको दोस्तों इंट्राडे में स्टॉप लॉस लगाना है 138 रुपीज़ का। जी हाँ दोस्तों, 138 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए और 145 रुपीज़ के टारगेट के लिए एम करें। काफ़ी अच्छे टारगेट्स बन रहे हैं दोस्तों, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा करेक्शन हो गया है। पाँच दिन में आप देख सकते हैं करीबन तीन परसेंट, एक महीने के अंदर अंदर करीबन दस परसेंट। तो दोस्तों ये स्टॉक अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टर्स के लिए, क्योंकि ज़्यादा करेक्ट हो गया है, आपको रिस्क मैनेजमेंट आपका काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।